नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king, मैं हूं सोहन शर्मा और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा मार्केट जैसा श्रीखंड बनाने की रेसिपी। श्रीखंड बनाने की ये रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आएगी और बहुत ही आसान है, बिल्कुल मार्केट जैसा एकदम क्रीमी फ्लफी श्रीखंड आप घर के अंदर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिए। और ये एक garmiyon के लिए बहुत ही ठंडी ठंडी एक दही की मिठाई है जो आप सबको बहुत पसंद आएगी। आप व्रत में भी इसे खा सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और पहली बार चैनल देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन का बटन ताकि हमारी हर नई रेसिपी आपको सबसे पहले मिले। ऐसा गाढ़ा दही आप घर के अंदर जमा के अगर बनाएंगे ना तो बहुत ही बढ़िया श्रीखंड बनेगा। दही का वीडियो मैंने डाला है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। बहुत ही गजब की ट्रिक है दही गाढ़ा जमाने की। एक बोल लिए, एक छलनी लिए और दो कप दही मैं इस छलनी के अंदर डाल के झरने के लिए रख देता हूं ताकि दही के अंदर जो पानी है वो निकल जाए। छलनी के अंदर इस तरीके से दही को आप फैला के रख दीजिए किसी बर्तन के ऊपर। इससे क्या है, इसका जो पानी है ना वो निकल जाएगा और हमारा जो श्रीखंड है वो मीठा मीठा बनेगा, एकदम क्रीमी क्रीमी। तो 30 मिनट के लिए आप इसे रख दीजिए, चाहे आप फ्रीज के अंदर रख दीजिए। तो मैं इसको 30 मिनट के देखिए इस तरीके से पानी इसका नीचे झर जाएगा और ये बढ़िया गाढ़ा दही हो जाएगा। 30 मिनट बाद देखिए कितना सारा पानी झर गया है, दही एकदम गाढ़ा हो गया, एकदम गाढ़ा। इससे जो श्रीखंड जो बनेगा ना बहुत ही शानदार बनेगा। दूसरा बोल लिया है, अब दही को आपको इससे छान लेना है। देखिए कितना गाढ़ा दही हो गया है, इसका पूरा पानी निकल गया, इससे दही और ज्यादा मीठा हो गया। और चीनी भी हमें इसके अंदर जो शुगर डालेंगे वो भी बहुत कम डलेगी, तो हम शुगर का यूज नहीं करेंगे इसके अंदर आज। और इसको इस तरीके से अच्छे से छान लेना है। अब एक ट्रिक और है जो मार्केट में यूज होती है, वो है दूध की मलाई या फिर क्रीम, फ्रीज फ्रेश क्रीम जो आती है वो आप दो बड़े चम्मच इसके अंदर डाल सकते हैं, चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। इससे क्या है, बहुत ही क्रीमी और टेस्टी बनता है श्रीखंड। तो मलाई को भी इस तरीके से आपको छलनी से छान लेना है, इस तरीके से पूरी तरीके से, ताकि मलाई का रेशा ना रहे, एकदम क्रीमी हो जाए। छान लिया, दही को छान लिया, मलाई को छान लिया। अब हमको क्या करना है, अब इस दही को हमें फेंटना है थोड़ा सा। इससे क्या है, एकदम क्रीमी हो जाएगा ये दही। देखिए कितना गाढ़ा है, इसको अच्छी तरीके से फेंट लेना है आपको। आप चम्मच से भी फेंट सकते हैं या फिर ये जो ये जो होती है ना रई, इससे भी फेंट सकते हैं। मिक्सर जो मिक्स करने वाली, इस मिक्सर से भी फेंट सकते हैं। अब मैं इसके अंदर वन फोर्थ चम्मच इलायची पाउडर डाल रहा हूं और ये मैं जो मिश्री होते हैं ना, सिट्टा मिश्री जिसको बोलते हैं, वो पीस के डाल रहा हूं, दो बड़े चम्मच मिश्री का पाउडर। ये क्या है, garmiyon के अंदर बहुत ही बढ़िया रहती है। और बादाम पिस्ता कटिंग वाले थोड़े से आपको इसके अंदर डाल देने हैं और दूध में भीगी हुई बीस पच्चीस केसर की पत्तियां आपको इसके अंदर डाल देनी है। थोड़ी सी रख लेनी है ताकि हमें बाद में जब हम टेबल पे सर्व करेंगे तब बहुत ही बढ़िया लगेगी। ऊपर से केसर थोड़ी सी लगाकर हम सर्व करेंगे, बहुत ही अच्छा लगेगा। दही को अच्छी तरीके से फेंट लेना है। देखिए कितना क्रीमी श्रीखंड बनकर तैयार हुआ है। ज्यादा टाइम नहीं लगता इसके अंदर। दही को गाढ़ा आप रात को भी छलनी के अंदर डाल के फ्रिज के अंदर रख सकते हैं, उससे भी दही का पानी झड़ जाएगा और सुबह आप चाहे तो श्रीखंड बना सकते हैं। तो देखिए कितना क्रीमी और एकदम फ्लफी, एकदम बहुत ही बढ़िया मिठाई बनती है। आप चाहे तो इसको मिट्टी के बोल के अंदर सर्व कीजिए, बहुत ही सुंदर लगेंगे। और किस तरीके से सर्व करना है आपको मैं बता देता हूं। इसको टेबल के ऊपर हम जब सर्व करेंगे ना तो बहुत ही शानदार लगेगा और देखने वाला तो देख के ही मतलब खुश हो जाएगा कि वाह क्या चीज है। तो गर्मियों के अंदर ये जरूर बनाकर खाना चाहिए। कितना शानदार लग रहा है, एकदम गाढ़ा गाढ़ा और एकदम ठंडा ठंडा फ्रीज के अंदर रख के आधी घंटा फिर आप यूज कीजिए। थोड़े सी ऊपर से बादाम पिस्ता लगाइए और थोड़ी सी जो भीगी हुई जो केसर है ना हमारे पास, वो आप इसके ऊपर इस तरीके से थोड़ी सी लगाइए। अगर आपके पास गुलाब की पत्ती है तो वो भी एक एक इसके ऊपर रख दीजिए, बहुत ही शानदार लगेगा। देखिए गुलाब, जिस अगर आपके कोई गार्डन वगैरह है, गुलाब लगा हुआ है तो आप एक एक पत्ती धो के अच्छे से रखिए, कितना शानदार लग रहा है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपकी वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और पहली बार चैनल देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन का बटन। बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूँ फिर मैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार आप सब।